नमस्कार, स्वागत है आपका Swarmayi Times में और मैं हूं आपके साथ खुशी। एक तरफ जहां टमाटर के दाम में गिरावट आने से लोग राहत की सांस ले रहे थे, वहीं अब प्याज के दाम में बढ़ोतरी होने से आम जनता की चिंता बढ़ गई है। चिल्हर में प्याज का दाम चालीस रुपए किलो पहुंच चुका है। आने वाले समय में प्याज के दाम में और भी इजाफा होने की संभावनाएं बनी हुई हैं। ऐसे मौके का फायदा उठाने के लिए प्याज कारोबारी अपने गोदामों में स्टॉक भरना शुरू कर दिया है ताकि तीन से चार गुना मुनाफा कमाया जा सके। केंद्र सरकार द्वारा प्याज के बाहरी निर्यात पर 40 फीसदी शुल्क लगाने के बाद देश भर में प्याज का दाम बढ़ने लगा है। इसी कड़ी में राजधानी रायपुर में प्याज का दाम चिल्हर में चालीस रुपए तक पहुंच गया है। वहीं आने वाले समय में प्याज के दाम में भारी बढ़ोतरी होने के संकेत मिल रहे हैं। ऐसे में यहाँ के थोक कारोबारी अपने गोदाम में प्याज का भंडार इकट्ठा कर रहे हैं। कारोबारी प्याज का दाम और बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं ताकि उन्हें उनकी बिक्री में तीन से चार गुना ज्यादा की कमाई हो सके। वहीं इस मामले में शास्त्री बाजार के प्याज कारोबारी ने कैमरे के सामने कुछ भी बोलने से साफ मना कर दिया, जिससे साफ पता चलता है कि उनके आगे की मंशा क्या है। केंद्र सरकार द्वारा जारी आदेश के तहत किसान अपने स्थानीय बाजार में ही प्याज की बिक्री कर सकते हैं। वहीं बाहर निर्यात करने पर 40 फीसदी शुल्क लिया जाएगा। इस आदेश के बाद स्थानीय बाजार में किसानों को बिक्री का सही दाम नहीं मिल पा रहा है, जिससे किसानों ने बाजार में प्याज भेजना बंद कर दिया है। ऐसी खबरों में अपडेट रहने के लिए जुड़ रहिए Swarmayi Times के साथ। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए।